हेलो दोस्तों, हमारे किचन में आप सबका एक बार फिर स्वागत है और आज हम बनाने वाले हैं शादियों में बनने वाली आलू मटर जैसी आलू मटर की सब्ज़ी, जो आज हम घर पर ही बनाएँगे, वो भी एकदम सिंपल तरीके से। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमको आलू को कट करके उसको ऑयल में फ्राई कर लेना है और जब हमारे आलू अच्छी तरीके से फ्राई हो जाएँगे, उसके बाद में हम आलू को एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, हमारे आलू अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, ये पक चुके हैं। तो अब हमको ऑयल में दो तेज पत्ते, दो से चार लौंग, दो से चार काली मिर्च ऑयल में ऐड करनी है। उसके बाद में हमने यहाँ पर एक कटोरी लहसुन, प्याज, अदरक का पेस्ट ऑयल में ऐड किया है और इसको पाँच मिनट के लिए हमको पकने देना है। और पाँच मिनट के बाद में हमने यहाँ पर एक कटोरी टमाटर का पेस्ट ऐड किया है और इसको भी हमको पाँच सात मिनट के लिए पकने देना है। और अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो मसाले में हमने आधा चम्मच किचन किंग मसाला, दो चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, स्वाद अनुसार नमक और आधा चम्मच गरम मसाला ऐड किया है। और सारे ही मसाले को हम करछली से चला देते हैं, अच्छे से मिक्स कर देते हैं। और मिक्स करने के बाद में हम यहाँ पर इसको पाँच से सात मिनट के लिए अच्छे से पकने देंगे, जिससे हमारा मसाला कच्चा ना रह जाए। और उसके बाद में हमने यहाँ एक बड़ा चम्मच दही हमने मसाले में ऐड किया है। अगर फ्रेंड आपके पास में यहाँ पर मावा यानी कि खोया अवेलेबल है तो आप खोया भी इसमें ज़रूर ऐड करें, उससे इसका टेस्ट दोगुना हो जाता है। उसके बाद में हमने यहाँ पर बॉईल की हुई मटर और फ्राई किए हुए आलू मसाले में ऐड कर देने हैं और हमने यहाँ पर कुछ मखाने ऐड किए हैं अपनी सब्जी में। उसके बाद में हमने यहाँ पर आधा गिलास पानी सब्जी में ऐड करना है। आलू मटर और मखाने को हमको मसाले में अच्छे से मिक्स कर देना है और हमको पाँच मिनट के लिए इसमें थोड़ा सा आधा गिलास तकरीबन पानी डाल करके इसको बॉईल होने देना है। और यहाँ पर मैंने हरे धनिए की जगह पर कसूरी मेथी यहाँ पर एक चम्मच सब्जी में ऐड की है। इससे इसकी खुशबू में चार चाँद लग जाते हैं। तो हमारी शादियों में बनने वाली आलू मटर की जैसी आलू मटर की सब्जी बनकर तैयार हो चुकी है। इसको एक बाउल में निकाल लेते हैं और गर्मा गर्म पूड़ियों के साथ सर्व करते हैं। तो अगर आपको हमारी शादियों में बनने वाली आलू मटर की सब्जी पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और फ्रेंड, आप
इसको नान के साथ, पराठे के साथ, रोटी के साथ, किसी के साथ भी खाइएगा, इसका मज़ा दोगुना ही पाइएगा।